हेलो बच्चो आज हम लोग एक बात पर चरचा करेंगे कि बहुत सारे स्ट्वेंट ये फोन कर रहे थे कि एक एमस्ट्री में थुछा से कुछ बता दीजे तो केमस्ट्री में दो गुरूप है इस्ट्वेंट्स के वो जहां भी पढ़ते हैं वहां पर भी स्टार्ट नहीं उसका रीजन यह है कि यूट्यूब पर बहुत अच्छे टीचर बढ़ा रहे हैं बहुत सारी डिटेल में पढ़ा रहे हैं वो लोग अच्छा कंटेंट दे रहे हैं बहुत अच्छी बात लगए गुरूप ऐसा भी है स्टुएंट्स का जो बहुत ही वीक है जब हैलो एलक के लिए इतना सफिशेंट हो नहीं पाता है या उनके लिए बेनिफिशल नहीं हो पाता है क्यों नहीं हो पाता है क्योंकि वो हैलो एलकिन बढ़ने का मन बनाये हुए हैं और अभी वो दूसरा टॉपिक सीखे हैं फिर डिटेल में सीखे हैं वो वो कर नहीं पाते हैं तो ऐ मैसेज कर रहे हैं कि सर प्लीज थोड़ा सा कुछ बता देजे, वो दो ग्रूप है, एक ग्रूप वो इन स्ट्वेंट्स का है, जो सलुशन से पढ़ना चाहते हैं, और कुछ जहा एक ग्रूप ऐसा है, जहां पर और और गेनिक स्टार्ट करा दी गई है, वो और गेनिक से जैसे कि उन्हें आई यू बेसी आती है, स्टुक्चर आफ एक्टम के लेर है, केमिकल बॉर्णिंग और पिरियॉडिक टेबिल, ये सारे कंसेट जानते हैं, वो तो किसी भी टीचर से इंजॉय करेंगे, जो स्टुएंट्स इस तरह के होते हैं, कि 11 को जैसे तैसे वो अपना एक्ट नहीं हो पाते, और काफी कोशिश करने के बाद या तो या दो टीचर स को या कैमिसिट्री को या कैमिस्ट्री वनाने वाले को ब्लेम करने लगते हैं, तो ऐसी स्टुएंट्स के लिए हम लोग इनिशेटिव ले रहे हैं, और अगर यह आपके लिए बेनीफिशल न तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर हमें बताईएगा और अगर नहीं रहता है तो कोई बात नहीं बाकि तो हमारा चली रहा है फजिक्स के क्लासिस और यह आप लोगों की वज़े से ही हम कर रहे हैं जिन स्टुएंट्स ने फोन किये हैं और जो रिक्वेस्ट रहे हैं उनके ल प्रणिंग मिलती है हमारी फ्रिक्वेंसी मैच करती है हमारा समझाना उनकी समझ में आता है उन इस्टुएंट्स के लिए यह चीज हमें स्टार्ट कर रहे हैं तो आप थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं कि हैलो एलकेंस में क्या प्रॉलम होती है अब हैलो अलकेंस कि नाइल गूरुप आएगा कभी हैवड़ाशन की बात होगी कभी आईउपेसी की बात होगी तो इन सबसे वो लोग बड़ा इरिटेट होते हैं क्योंकि हैवड़ाशन को समझ के नहीं आए और यह नहीं नहीं नाम यह नहीं चीजें थोड़ी में प्रॉलम करती हैं क्यों जहां तक हो सके हाथ के हाथ उससे बताते रहें और उसके लिए तरीका यह है कि जब हम लोग किसी टेस्ट बुक से पढ़ने के लिए बैठते हैं तो हम लोग चाहते हैं कि बहुत अच्छी तरह से पढ़ेंगे पूरे डूप जाएंगे और देखते हैं कैसे समझ में नहीं आ रहा है यह एक अच्छी बात है नगर जब हम लोग शुरू करते हैं तो इनिशली इसमें बहुत सारे बेसिक्स दे रखके होते हैं जब तक काम की बात आती है दो तीम पेश के बाद जब तक वो लोग सेचुरेट हो चुके होते हैं और जब वो सेचुरेट हो जाते हैं तो फिर वो बोर होने लगते हैं तो इस तरह से उनको उस टॉपिक से connect होना चाहिए जो थोड़ा उनको boost करा सके जो काम की बात हूं जो boost करा सके उनको उनके अंदर confidence जब अच्छी तरह से सारी चीज़े वह सीख लेंगे जो में में हैं तब उनके अंदर इतना जादा कॉंडेंस और इतना अफेक्शन बैदा हो जाएगा उस टॉपिक को लेकर कि वह इसकी कुछ एक्स्ट्रा बाते भी सीख लेंगे और लुक्स में जो लिखी हुई हैं जैसे कि हम जो चीज़े छोड़ के आगे वड़े थे वो चीज़े भी वो सीख लेंगे तो यह किस्ट्राट्जी है उन स्ट्रेंट्स के लिए जो अपने आपको बहुत वीक मानते हैं या जिन लोगों ने प्रॉपरली 11 में पढ़ाई नहीं की थी या जो लोग 12 भी पास आउट हो चुके हैं किसी competitive examination में हैं तो एक से डिटेल में पढ़ाने वाले टीचर की language लोगों के समझ में नहीं आती है उन लोगों के लिए हम लोग यह initiative ले रहे हैं तो शुरू करते हैं फिर गैस और कोई बाते हैं इसमें बताना है है सहीं तो बात यह है क्योंकि chemistry एक दूसरे से इतनी interlinked है कि अगर आप अभी भी पढ़ रहे हैं 12 के कुस्ट topics जब तक आपका 11 का सब killer नहीं है जब तक आपको पूरा इसमें मज़ा नहीं आएगा है आप उसको enjoy नहीं कर पाएंगे entertain नहीं कर पाएंगे इसके लिए आपको चाहिए तो यह है कि 11 में जतनी भी चीज़े छोड़ के आए हैं आपको सही से पढ़ना चाहिए मगर यह time हम काफी time से students को बता रहे हैं जब 12 में हमें मिलते हैं कुछ इस तरह के लोग मगर वो चाहते तो हैं मगर सीखते नहीं और जब तक नहीं सीखते हैं जब तक आगए का उनका सारा ही खराब रहता है तो ऐसे आएक्ट हो जाएंगे तो उसके बाद वो और भी सीखते रहेंगे जो चीजे उन्होंने पहले कभी छोड़ी थी या जिन कंसेप्ट की सब्रूरत है वो सब सीखेंगे क्योंकि chemical bonding की सब्रूरत हर कहीं पर है structure of item हर कहीं है पेराडिक टेबल जंगा जंगा पर बाते आते रह जो गलती हां पीछे करके आए हैं जो लापरवाईया करके आए हैं अगर हम उनको फिल नहीं करेंगे तब तक हम running चीज में अच्छे नहीं हो सकते तो उन लोगों के लिए suggestion है कि पहले जाकर वो यह सारा gap अपना फिल करें जो वो छोड़ कर आये थे और जो ऐसा नहीं कर प में हैं पहले उनको टॉपिक से connect करेंगे फिर उनको सिखाएंगे यहां से और जब उनके अंदर समझ और confidence develop हो जाएगा तब उनको 11 से सिखाते हुए दुबारा लाएंगे ठीक है ना बच्छों तो आई होप यह बात आप लोग समझ गये होंगे और अगर आप लोगों के अच्छा है तो फिर इसको स्टार्ट किया जाए ठीक है तो आज हम लोग एक टॉपिक उठाते हैं आज कुछ थोड़ी सी चर्चा हम लोग करेंगे हैलो एलकेंस पर और हैलो एलकेंस स्टार्ट होगा और पहलेली सेलूशन को भी चलाएंगे ताकि जो भी दोनों कुरूप फिल्ड इंटेंस्टी यह सब स्टार्ट करेंगे ठीक है ना बच्छो तो चलिए हैलो केंस को स्टार्ट करते हैं